Hello, good morning and welcome back to my channel. और अभी बज रहे हैं सुबह 7 और मैं अभी अभी उठी हूँ क्योंकि आज है मदर्स डे और मैं मम्मा के लिए कुछ सरप्राइज प्लान किया है। मम्मा का गिफ्ट आ चुका है। वैसे तो ये गिफ्ट आज ही डिलीवर होना था, बट मैंने सोचा था कि जब आज आएगा गिफ्ट तो मैं मम्मा को ही भेजूंगी वो गिफ्ट रिसीव करने। फिर जब आएगा तो आके पूछेगा कि क्या है ये, तो मैं बोलूँगी कि आप खुद ही इसको अनपैक कर लो। एंड अनफॉर्चुनेटली वो गिफ्ट कल ही आ चुका है, मतलब सैटरडे को आ चुका है। तो वैसे मम्मा ने ही रिसीव किया था वो गिफ्ट, बट पूछ रही थी कि क्या है ये, तो मैंने बोला कि ये मेरा ही कुछ चीज़ें हैं, ऐसे बोल के मैंने उनको रोका, वरना वो तभी देखना चाहती थी कि क्या है वो। और वैसे आज मम्मा के लिए उनका कुछ फेवरेट डिश से बनाना चाहती हूँ। उनका फेवरेट डिश है वैसे पकोड़े वगैरह, ऐसा कुछ खाना उनका पसंदीदा होता है। बट जैसे मैं ये सब तले हुए खाना पसंद नहीं करती हूँ, उनको भी खाने नहीं देती हूँ, तो वो ज़्यादा खाती नहीं है ये सब चीज़ें। बट मैंने आज सोचा कि चलो कुछ चीज़ें बना देती हूँ उनको। I hope कि सरप्राइज़ तो नहीं होगा। मैंने सोचा था कि किचन में जाके ये बना के एकदम मम्मा जब उठे तो उनके सामने मैं प्लेट में परोसूँ, तो ये पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि वो किचन में नहीं घुसेगा, ऐसा बिल्कुल हो ही नहीं सकता। तो मैंने उनको बता दिया कि मैं कुछ स्पेशल डिशें बनाने वाली हूँ। क्या बनाने वाली हूँ ये मैंने नहीं बताया, और मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ देखो मत क्या बना रही हूँ। चलिए, मैं मम्मा भी उठ चुकी है और मैं मम्मा को उनका गिफ्ट देने वाली हूँ और देखती हूँ उनका रिएक्शन कैसा होता है।
से करेंगे सबका स्वागत।
এটা তোমার mother's day gift, happy mother's day.
Mother's Day কোথাও চলে গেল?
এটা गाइस मम्मा को याद भी नहीं है, बट I think मम्मा को याद था और इन्हें पता भी था कि इसमें इनके लिए कुछ गिफ्ट है। तो তুমি এটাকে এখন अनबॉक्स करो,
कैसे? ऐसे कैंची कहाँ है? हम बहुत खुश है, लेकिन क्या है
खोल के देखो।
वहाँ है।
एक्चुअली मेरे मम्मा हमेशा ऐसे ही बात करते रहते हैं मजाक मजाक में।
नहीं बाबा, डांट भी करता है। वाह, गणपति बाप्पा
देखो कैसा है गणपति जी।
बहुत सुंदर है। गणपति जी तो बहुत सुंदर है। गणपति बाप्पा मोरिया
तो ये रहा मम्मा का गिफ्ट। Are you happy?
बहुत हैप्पी है।
अच्छा लगा गिफ्ट आपको?
हाँ, बहुत अच्छा लगा है, बहुत सुंदर है।
<laughs>
गणपति बाप्पा तो हमेशा ही सुंदर है।
तो गाइस ये रहा मम्मा का गिफ्ट।
तो गाइस मैं मम्मा के लिए चिकन ब्रेड पकौड़ा बनाने आ गई हूँ ब्रेकफास्ट में, और मैं खुद ही कंफ्यूज हो गई हूँ कि मैं जंग लड़ने आई हूँ या फिर कुकिंग करने। तो ये बनाने के लिए मैंने चिकन को कीमा बना लिया पहले, फिर मैंने यहाँ पे ले लिया प्याज, टमाटर और गार्लिक। अब मैं ऐड कर रही हूँ chopped garlic. Now adding onion, adding little bit salt.
Now I am adding ginger paste. मैं कोई भी खाना बनाऊं जिंजर थोड़ी बाद में ही ऐड करती हूँ। Now I am adding टमाटर। अब सारे मसाले अच्छी तरह से कुक हो जाने के बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ चिकन। जब तक वहाँ पे सारे चिकन कुक हो रहा है, मैं यहाँ पे ले रही हूँ अंडा, जो मुझे कोटिंग करने में मदद करेगा। मैं फ़िलहाल यहाँ पे 2 अंडे ले रही हूँ, बाद में अगर ज़रूरत हो तो और भी ज़्यादा ले लूँगी। यहाँ पे चिकन पूरा नरम हो चुका है और अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी ये पाव भाजी मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला and little bit black pepper. अब ये पूरा बन चुका है और मैं इसको एक प्लेट में डाल रही हूँ। थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ इसको। अब जब बात है ब्रेड पकौड़े की, तब मुझे तो ब्रेड ऑब्वियसली चाहिए। साथ में मैंने थोड़ा सा मैदा घोल के रख दिया और अब यहाँ पे 2 ब्रेड मैंने ले लिया साइड को कट करके। अब ब्रेड को अच्छी तरह से स्टफिंग कर लेती हूँ मैं। अब मैं इसे एग के अंदर डाल देती हूँ। फिर इस पे लगाती हूँ ओट्स का कोटिंग।
अब बारी है तलने की, जो लास्ट स्टेप है, और गर्मा गर्म परोसने की एंड ऑब्वियसली एंजॉय करके खाने की। तो अब मैं मॉम को इसको खिला रही हूँ और उन्हें इशारों में पूछ रही हूँ कि कैसा बना है, और वो भी इशारों में ही जवाब दे रहे हैं कि उन्हें अच्छा लगा है। तो गाइस मैं लंच करके आ गई हूँ। मम्मा के लिए ब्रेकफास्ट बनाते बनाते बहुत देर हो गई थी, तो इसीलिए मैं आफ्टर ब्रेकफास्ट बच्चों को खिलाने चली गई थी। फिर उसके पहले थोड़ा सा वर्कआउट भी किया और लंच के बाद मैं यहाँ आके बैठ गई। ये वैसे मम्मा का कमरा है और यहाँ आके बैठने की एक वजह है क्योंकि आज वेदर बहुत ज़्यादा अच्छा है। सी गाइस कितना अच्छा वेदर है बाहर और लग रहा है बारिश भी होने वाली है। तो इसीलिए यहाँ पे बैठ गई मैं। और आज का दिन बहुत अच्छा रहा, मम्मा भी बहुत खुश है। बस मम्मा खुश है, यही मेरे लिए बहुत बड़ा रिटर्न गिफ्ट है। I wish सब अपने अपने पेरेंट्स को खुश रखें। और सबसे बड़ी बात क्या है पता है, जब हम पर हमारे पेरेंट्स प्राउड फील करते हैं, इससे ज़्यादा अच्छा मोमेंट I think दुनिया में कुछ भी नहीं हो सकता। तो I don't know कब मैं अपनी मम्मा पापा को प्राउड फील करवा पाऊँगी। तो गाइस अगर आप लोगों को मेरा आज का ये व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, एंड अगेन जो लोग SUBSCRIBE नहीं किए हैं प्लीज़ SUBSCRIBE कर देना और बाजू वाली बेल को भी दबा देना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सतर्क रहें और अपने फैमिली मेम्बर्स को, अपने लोगों को हेल्दी रखने में, स्वस्थ रखने में मदद करें। Tata, bye bye.